बच्चों, आज हम Abhivyakti Aur Madhyam की पुस्तक में से पत्रकारीय लेखन के विविध रूप और लेखन प्रक्रिया पाठ पढ़ेंगे।
दीदी, पत्रकारीय लेखन किसे कहते हैं?
अखबार या अन्य समाचार माध्यमों में काम करने वाले पत्रकार अपने पाठकों, दर्शकों और श्रोताओं तक सूचनाएं पहुंचाने के लिए लेखन के विभिन्न रूपों का प्रयोग करते हैं। इसे ही पत्रकारीय लेखन कहते हैं।
दीदी, पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं?
पत्रकार तीन प्रकार के होते हैं, पूर्णकालिक पत्रकार, अंशकालिक पत्रकार और फ्रीलांसर पत्रकार। चलो मैं तुम्हें इन तीनों पत्रकारों से मिलवाती हूँ। ये है पूर्णकालिक पत्रकार। पूर्णकालिक पत्रकार मतलब ऐसा पत्रकार जो किसी समाचार संगठन में काम करता हो और जिसे नियमित वेतन मिलता हो, यानी कि ये परमानेंट पत्रकार है। ये है अंशकालिक पत्रकार। ये किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर काम करने वाला पत्रकार होता है, यानी कि अगर ये किसी समाचार संगठन के लिए दस दिन काम करता है तो इसे दस दिन का मेहनताना मिल जाता है। ये है फ्रीलांसर पत्रकार। ये किसी एक विशेष अखबार से नहीं जुड़ा होता। ये तो भुगतान के आधार पर अलग-अलग समाचार पत्रों के लिए लिखता है। जैसे कि अगर ये कोई लेख या आर्टिकल लिखता है तो ये इसकी मर्जी है कि ये किसी भी अखबार को दे और फिर वह अखबार इसे उस लेख के बदले में भुगतान करता है। ये एक स्वतंत्र पत्रकार है। अब मैं तुम्हें समाचारों के छह ककार के विषय में बताती हूँ। किसी समाचार को लिखते समय मुख्य रूप से छह सवालों के जवाब देने की कोशिश की जाती है। क्या, कौन, कहाँ, कब, क्यों, कैसे। ये समाचार के छह ककार होते हैं। यानी कि क्या हुआ, किसके साथ हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ। क्या तुम्हें याद है मैंने तुम्हें पिछले पाठ में उल्टा पिरामिड शैली के बारे में बताया था?
हाँ दीदी, मुझे याद है। समाचारों को लिखने के लिए उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग किया जाता है। इसमें समाचार के सबसे महत्वपूर्ण तथ्यों, सूचना या जानकारी को सबसे पहले लिखा जाता है। उसके बाद कम महत्वपूर्ण सूचनाओं को लिखा जाता है। उल्टा पिरामिड शैली में समाचार को तीन भागों में बांटकर लिखा जाता है। पहला इंट्रो या मुखड़ा, दूसरा हिस्सा बॉडी और अंत में समापन।
अब इसे और अधिक गहराई से समझते हैं। इंट्रो या मुखड़े में समाचार से संबंधित पहले तीन या चार ककारों का उत्तर दिया जाता है। ये ककार है क्या, कौन, कब और कहाँ। बॉडी में दो ककारों का उत्तर दिया जाता है, कैसे और क्यों। एक उदाहरण की सहायता से तुम्हें समझाती हूँ। एक समाचार है कि मास्को में छत ढहने से चार लोग मरे और उनतीस घायल हुए। इस समाचार में इंट्रो के अंतर्गत चार ककारों का उत्तर मिलेगा, क्या, कौन, कब और कहाँ। क्या हुआ? छह लोग मरे और उनतीस लोग घायल हुए। कौन थे? आम नागरिक थे। कब हुआ? बुधवार की शाम। कहाँ हुआ? मास्को में। बॉडी के अंतर्गत दो ककारों का उत्तर मिलेगा, कैसे और क्यों। कैसे हुआ? छत ढहने से। क्यों हुआ? छत पर बर्फ के जमने से। इसके अलावा तुम्हें एक जरूरी बात और बतानी है कि हमें समाचार से संबंधित जानकारी कहाँ-कहाँ से प्राप्त हुई है, उसके बारे में भी अवश्य लिखना चाहिए।
दीदी, फीचर किसे कहते हैं?
फीचर एक सुव्यवस्थित, सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन होता है, जिसका उद्देश्य पाठकों को सूचना देना, शिक्षित करना और उनका मनोरंजन करना होता है।
दीदी, समाचार लेखन और फीचर लेखन क्या एक जैसा होता है?
समाचार और फीचर लेखन में कुछ विभिन्नताएं होती हैं, जैसे समाचार लिखते समय रिपोर्टर उसमें अपने विचार नहीं डाल सकता, जबकि फीचर लिखते समय लेखक अपनी राय, अपना दृष्टिकोण, अपनी भावनाएं उसमें जाहिर कर सकता है। समाचार लेखन में तो उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग होता है, लेकिन फीचर लेखन का कोई एक निश्चित ढांचा या फार्मूला नहीं होता। फीचर लेखन की शैली लगभग कथात्मक शैली के समान होती है।
दीदी, फीचर कितने प्रकार के होते हैं?
फीचर विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे समाचार बैकग्राउंडर फीचर, खोजपरक फीचर, साक्षात्कार फीचर, जीवन शैली फीचर, रूपात्मक फीचर, व्यक्ति चित्र फीचर, यात्रा फीचर, विशेष रुचि फीचर।
अच्छा और रोचक फीचर कैसे बनाया जा सकता है?
एक अच्छे फीचर के लिए उसके साथ फोटो, रेखांकन और ग्राफिक्स का होना बहुत ज़रूरी होता है। हर फीचर का प्रारंभ, मध्य और अंत होता है। जैसे मान लो तुम किसी जाने माने व्यक्ति पर फीचर लिख रही हो तो उसका प्रारंभ यानी कि शुरुआत बिल्कुल आकर्षक और जिज्ञासा उत्पन्न करने वाली, उत्सुकता पैदा करने वाली होनी चाहिए।
इसके लिए तुम उस इंसान के जीवन की किसी ऐसी घटना के बारे में लिखो जिसने उनके जीवन की दिशा ही बदल दी हो। उसके बाद फीचर के मध्य में उस व्यक्ति के जान पहचान वाले नज़दीकी लोगों के वक्तव्य लिखे जा सकते हैं, जिससे कि उस इंसान के व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं को उजागर किया जा सके। फीचर के अंतिम हिस्से में उनकी भविष्य की योजनाओं को फोकस किया जाना चाहिए। फीचर में शब्दों की कोई अधिकतम सीमा नहीं होती। अखबार या पत्रिकाओं में 250 शब्दों से लेकर 2000 शब्दों तक के फीचर छपते हैं। तुम भी अपने स्कूल के एनुअल फ़ंक्शन पर या किसी एजुकेशनल टूर पर या किसी व्यक्ति पर आधारित कोई फीचर लिखने का प्रयास कर सकती हो।
हाँ दीदी, मैं भी फीचर लिखने की कोशिश करूँगी। दीदी, विशेष रिपोर्ट क्या होती है?
समाचार पत्रों तथा पत्रिकाओं में सामान्य समाचारों के अलावा गहरी छानबीन, विश्लेषण और व्याख्या के आधार पर विशेष रिपोर्ट भी प्रकाशित की जाती है। विशेष रिपोर्ट को तैयार करने के लिए किसी घटना, समस्या या मुद्दे की गहरी छानबीन की जाती है। उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है, फिर उन तथ्यों का विश्लेषण किया जाता है और उसके परिणाम, प्रभाव तथा कारण स्पष्ट किए जाते हैं।
विशेष रिपोर्ट कितने प्रकार की होती है?
विशेष रिपोर्ट कई तरह की होती हैं, जैसे खोजी रिपोर्ट, इन डेप्थ रिपोर्ट, विश्लेषणात्मक रिपोर्ट और विवरणात्मक रिपोर्ट। अब मैं इन रिपोर्ट के बारे में तुम्हें विस्तार से बताती हूँ। खोजी रिपोर्ट। खोजी रिपोर्ट में किसी विषय की गहराई से छानबीन करके ऐसे तथ्यों और सूचनाओं को सामने लाया जाता है जिन्हें पहले दबाने या छुपाने की कोशिश की गई हो। इस रिपोर्ट का इस्तेमाल भ्रष्टाचार, अनियमितताओं और गड़बड़ियों को उजागर करने के लिए किया जाता है। In depth report. In depth report में सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध तथ्यों, सूचनाओं और आंकड़ों की गहरी छानबीन की जाती है और उसके आधार पर किसी घटना, समस्या या मुद्दे से संबंधित महत्वपूर्ण पहलुओं को सामने लाया जाता है। विश्लेषणात्मक रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में किसी घटना या समस्या से संबंधित तथ्यों के विश्लेषण और व्याख्या पर बल दिया जाता है। विवरणात्मक रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में किसी घटना या समस्या के विस्तृत और बारीक विवरण को प्रस्तुत करने का प्रयास किया जाता है।
विशेष रिपोर्ट को सरल, सहज और आम बोलचाल की भाषा में लिखा जाना चाहिए।
दीदी, ये संपादकीय लेख क्या होते हैं?
जब तुम कोई अखबार पढ़ते हो तो तुमने देखा होगा कि अखबार में एक संपादकीय पृष्ठ होता है। उस पृष्ठ यानी पेज पर संपादक की ओर से लिखे गए लेख को संपादकीय कहा जाता है। संपादकीय को उस अखबार की आवाज़ माना जाता है। संपादकीय के जरिए अखबार किसी घटना, समस्या या मुद्दे के प्रति अपनी राय को प्रकट करता है। संपादकीय किसी व्यक्ति विशेष का विचार नहीं होता, इसलिए संपादकीय के साथ किसी का नाम नहीं छापा जाता।
स्तंभ लेखन किसे कहते हैं?
स्तंभ लेखन एक प्रकार का विचारपरक लेखन होता है। कुछ महत्वपूर्ण लेखक अपने खास वैचारिक रुझान के लिए जाने जाते हैं। उनकी अपनी एक लेखन शैली भी विकसित हो जाती है। ऐसे लेखकों की लोकप्रियता को देखकर समाचार पत्र उन्हें एक नियमित स्तंभ लेखन की जिम्मेदारी दे देते हैं। स्तंभ लेखक को स्तंभ का विषय चुनने और उसमें अपने विचार व्यक्त करने की पूरी आज़ादी होती है।
दीदी, संपादक के नाम पत्र के विषय में बताओ।
समाचार पत्रों के संपादकीय पेज पर और पत्रिकाओं की शुरुआत में संपादक के नाम पाठकों के पत्र भी प्रकाशित होते हैं। यह पाठकों का अपना स्तंभ होता है। इसके जरिए पाठक विभिन्न मुद्दों पर अपनी राय प्रकट करते हैं तथा जनहित की समस्याओं को भी उठाते हैं। यह जरूरी नहीं होता है कि अखबार पाठकों के विचार से सहमत हो। इसी के साथ अब हमारा Patrakarita Lekhan Ke Vibhinn Roop Aur Lekhan Prakriya पाठ समाप्त होता है। अगली कक्षा में हम विशेष लेखन स्वरूप और प्रकार पाठ पढ़ेंगे।